हेल्ट फ्रेंट्स मैं हूँ संदमे प्रकाश और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सरकार जॉब नियूज सबसे पहले इनपार्टेंट कोश्चन्स जिसपे डिटेल हम बात करेंगे इस पूरे वीडियो में तो कोरोना से 47,44,000 लोग की मौत हुई भारत में डबलोचो का यह आकड़ा है तो सरकारी डेटा से कितना ज़्यादा है और किन बातों का खया लगते हुए डबलोचो ने इतना ज़्यादा कहा और भारत का क्या अबजेक्शन है उन सब बात होगी सेकंड इंडिया नौडिक समिट हुई है कहां पर रजुत हुई और इन देशों के प्राइमिश्टर्स ने जो संगठन है मैप के थुरू भी दिखाएंगे कि नौडिक कहां पर है कौन-कौन से देश है क्या बात होई है सब चर्चा होगी प्राइमिश्टर् Нरिंद मोधी की डेनमार्क क्यातर के दोरान दोनों देशों को बीच में कितने एगरिमेंट साइन हुया और क्या क्या है यह इंगरिमेंट कितना हो गया है, ऐसा क्या हुआ कि अब तक सबसे ज़्यादा GST कलेक्शन हुआ है, सरकार की सबसे ज़्यादा कमाई हुई है क्या है मामला, सब चचा करेंगे तो शुरूर करते हैं दोस्तों और हाँ आपको इंफॉर्म कर दूँगी एसा सी CGL के जो एक्जामनिशन दिये है इस्टुदेंट्स ने, उन सब के जैसे एक उधारन पर ये बता दो CGL का, इनका कहना है कि करेंट फर्स के कई कोशन इनके टकड़ा गए ऐसे कई सारे कमेंट्स और इमेल्स आते रहते हैं तो मैंने एक सोचा कि एक साजा करूं आपसे चलिए शुरू करते हैं ये करेंट फर्स वीडियो और पहला कोशन है WHO ने कोरोना से, यानि COVID-19 से भारत में 47,440,000 लोगों की मौत का अनुमान लगा है ती आकड़ा सरकारी डेटा से कितना जादा है आंसर होगा लगभग 10 गुना जादा और निउस भी आप देख रहे हैं 4.7 मिलियन 4.7 मिलियन 1 मिलियन में कितने लाख होते हैं तो 10 लाख होते हैं तो COVID-19 से देट के बारे में ये है कब से कब तक आई या आकड़ा है तो जनवरी 2020 से दिसंबर 2021 तक का और इस पर सरकार ने क्या पत्ति जता ही है उस पर भी हम आगे बात करेंगे तो पहले ये डेटा देख लेते हैं कि क्या WHO ने ये कहा है तिये रिपोर्ट जारी के गई है 5 मई को और दुनिया भर में कोरोना से जो मौत हुई है उसके बारे में अलग-लग देशों के बारे में तो दुनिया भर में लग-भग डेर करोल लोग के मौत का अनुमान है COVID-19 से और उसमें सबसे ज़्यादा इंडिया में है 47 लाख से ज़्यादा उसके बाद है रशिया का, रशियन फेडरेशन का उसमें 10 लाख उसके बारे इंडोनेशिया वहाँ भी 10 लाख के बारे में कहा गया है फिर अमेरिका में है 9 लाख 32 जार फिर ब्राजील, मेक्सिको, पेरू, तुर्की, एजिप्ट, साफ अफरीका का ये आकड़ा है और पूरी दुनिया में तमाम देशों ने जितना आकड़ा दिया था कि इतने उनके देशों में देथ हुई है COVID-19 से उससे 3 गुना ज़्यादा है ये 1.5 करोर लोगों के मौत का आकड़ा अगर हम भारत के आकड़े की बात करेंगे तो वह करेंगे सार दुनिया भर में मौत हुई है और लगभग 47 लाख इंडिया में मौत हुई है और सरकार ने जो आकड़ा जारी किया था उसमें सरकार ने यह कहा था कि 4 लाख 80,000 लोग COVID-19 से उन लोगों की देथ हुई है लेकिन लगभग 10 कुना ये आकड़ा देखनों को मिल रहा है इसी तरह से अलग लग देशों का भी ऐसा ही है उन देशों ने जितना कहा जिस रशिया ने कहा कि हमारे यह 3 लाख लोगों की मौत हुई है तो वहां 10 लाख से जादने लोगों की मौत हुई थी मतलब सरकारियां आकड़े से काफी जादा अब बात है कि WHO ने किस आधार पर ये आकड़ा निकाला है हालाग कि सरकार निकाल कि ये गलत आकड़ा है WHO ने इसको दो चीजें जोड़ी है एक प्रतेक्ष मौत और एक और प्रतेक्ष मौत और प्रतेक्ष मौत मतलब एक तो directly मौत और एक indirectly मौत हुई है जिसकी वज़ा है COVID-19 प्रतेक्ष मौत मतलब COVID-19 हुआ किसी को उसकी देथ हो गई और प्रतेक्ष मौत का मतलब यह हुआ कि COVID-19 हुआ वो ठीक हुआ लेकिन उसका फिर उसे COVID-19 से जुरू हुई जो complications है खास दौर पर देखने मेला था क्यों हुआ था? क्योंकि जो oxygen cylinder जो इस्तमाल हुआ उसके सफाई नोही उसके पानी को उसमें एक फिल्टर होता है पानी रखा जाता है वो सही पानी ने रखा गया तो black fungus लोगों में हुआ उसे बहुत सारी मौत हुई तो उसको भी WHO ने जोड़ा है COVID-19 में कहा कि ये भी COVID-19 की वज़ा से हुआ इसके अलावा बहुत सारी दिक्कते हुई है ब्रेन में किसी को दिक्कत हुई उससे मौत हो गई किसी को heart attack आया थीक उसी के बाद या उसी दोरान उस सबको तो इस तरह के आप प्रतेक्ष जो मौत हैं उसको भी WHO ने जोड़ लिया है COVID-19 के आंकरे में इसको शामिल किया और ये बाते WHO ने साफ तोर पे कही है उसका कहना है कि आप कैसे मना कर सकते हैं कि COVID-19 से अस्पताल से जैसे ही मरी जाया और उसकी किसी वैस देथ हो गई तो वो मूल वाज़ा COVID-19 है ऐसा WHO का कहना है WHO की रिपोर्ट के मुताबिक ये जो महामारी थी COVID-19 की उससे चीन, उस्टलिया, जापान, नॉर्वे वहाँ पर अपरतेक्ष रूप से मौते कम हुई चीन में अभी भी जिरो COVID-19 पॉलिसी अपनाई जा रही है यहाँ तक कि वहाँ जो एशियन गेम्स होने वाला था इस साल उसको भी अस्तगित कर दिया गया है तो यह सब चीज़ें वहाँ पर की गई WHO के डिरेक्टर जेनरल कौन है? तो उनका यह कहना है कि यह आकड़ा है WHO का यह बहुत ही गंभीर है और इसे तमाम देशों में जो इस्तिती है, स्वास्त की जो आपात इस्तिती है उससे निपटने की छमता का पता चलता है तो वहाँ पर उन देशों में जदे बहतर ब्योस्था बनाई जाने चाहिए ताकि ऐसी महमारी आए, ऐसी जब अचानक इमर्जनसी आए तो इलाज लोगों को मिल सके अच्छा भारत ने WHO की इस रिपोर्ट को नकार दिया है ऑफिशल रूप से भारत ने ये कहाए कि ये महमारी है उसे समझे जो मिर्तुदर का अनुमान WHO ने लगाया उसके लिए जो mathematical जो model पेश किये गए model जो इसमाल किया गया उस पर कड़ी आपती जताई है भारत ने भारत ने ये कहाए कि ये जो model अपनाए गया जो calculation का देथ का calculation का वो बहुत ही संदिग्ध है और प्रमानिक आकड़ा उपलंद है सरकार का उसके मताबिक कितने लोग की मौत हुई है प्रमानिक आकड़ा के मताबिक 4,80,000 लोग की मौत हुई है और सरकार का कहना है कि इतनी ही मौत हुई है COVID-19 से चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question लेते है Second India Nordic Summit कहाँ पर आज़ित की गई है आंसर रुगा Copenhagen Copenhagen कहा है Denmark की राजधानी है तो सवाल है कि यह Summit का बाज़ित की गई है India Nordic Summit तो 4 मई 2022 को आज़ित की गई Copenhagen यानि Denmark की राजधानी में है और इस Summit को होश्ट किस ने किया Denmark की PM Matt Fredrickson ने किया यह है Matt Fredrickson Summit में कई और Prime Minister भी शामिल हुए और इस Summit में दोनों तरफ की यानि India Nordic देशों के समंध को रिविउ किया गया पहले जो meeting हुई थी, Summit हुई थी शिकर वारता हुई थी, वो 2018 में हुई थी Summit में जो शामिल देश है, उसका map भी आपको दिखाते हैं लेकिन उससे पहले एक बाद परिचे करवाद हूँ कौन-कौन से, यह फोटोग्राप जो देख रहे हैं इनमें कौन-कौन से है, तो Nordic देशों में चार तो women Prime Minister हो और एक male Prime Minister है तो Prime Minister Nandamodhi तो हैं भारत के और इनके बगल में यह हैं Denmark की Prime Minister Matt Fredrickson, यह हैं Norway की Prime Minister क्या नाम हिनका, Jonas Gherastore और यह हैं Iceland की Prime Minister क्या नाम हिनका, Catherine Jack Busdorter और Prime Minister Nandamodhi के इस तरफ हैं, यह कौन है? Sweden की Prime Minister है, Magda Lina Anderson और आखरी में आप देख रहें उनको, Finland की Prime Minister है Sana Marin, तो Denmark, Sweden, Iceland और Finland उसकी Prime Minister महिलाएं हैं और यह सब जो देश है, वो सबसे खुशाहाल देश माना जाता है तो आप देख लेते हैं कि Nordic Country का map तो world map में यह रहा प्यारा भारत और यहां से चलते हैं यूरोपिय देश की और और वो भी उतरी छोड की और और आप देख रहें, उतरी धुरूब है इस तरफ और यह Arctic Ocean है और इसमें यह रहा नॉर्वे, Sweden, Finland, Denmark और Iceland यह तो चार प्रमुक देश हो गए, इसके लाव भी और दूइप हैं जो कि Nordic के member हैं, कौन सो? तो जिसे फेरोदीब, यहां पर मौझूद है इसके लावा Greenland, यह वाला और एक Allland है, वो भी एक दूइप है तो यह सम मिलके Nordic समूह कहलाते हैं तो इसी के साथ इंडिया की यह समिट हुई है उसमें Prime Minister Narendra Modi शामिल हुए क्या के बाते हुई, तो COVID-19 के बाद जो आर्थिक सुधार है Climate Change, Sustainable Development Innovation, Digitalization Green and Clean Growth, Energy, Green Energy इन सब पर चर्चा हुई है, बाचित हुई है और दोनों तरफ इंडिया ने कोशिशी की है कि उसे व्यापार और बेहतर हो सके वर्ष 2021 में, यहीं 2021 के बीच में इंडिया और नौडिक देशों के बीच में 5 बिलियन डॉलर का ट्रेड रहा है, व्यापार हुआ है और इन सब देशों ने यह कहा है कि हम इंडिया का जो सागर माला प्रजेक्ट है उसमें सपोर्ट करेंगे चलिए आगे परते हैं, अगला कोशन लेते हैं प्राइमिस्टर नरिंद मोदी के डेनमार की यातर को दुरान दोनों देशों के बीच में कितने एग्रिमेंट साइन हुए है आंसरों का टुटल साथ साथ एग्रिमेंट साइन हुए है और दो डेकलेरेशन हुआ है हैं वैसे नौ लेकिन अगर सिर्फ एग्रिमेंट की बात करेंगे तो वह हैं साथ तो प्राइमिस्टर नरिंद मोदी और डेनमार की प्राइमिस्टर मेट फ्रेडरिक्सन यह फोटोग्राफ देख रहा है बाकि यह वहां के अधिकारी है और मंतरी बगरा है तो तीन माई को डेनमार की राजधानी कोपेनहेगन में दुपक्षी वारता हुई बाइल लेटरल बारता हुई है और साथ एग्रिमेंट साइन किये गए है और प्राइमिनिस्टर नरिद्मोदी का स्वागत डेनमार की क्वीन है वहां पर Конstitucional Monarchy है डेनमार क में डेनमार का मैप आपने देखा ही इससे पहले के कोशन में तो डेनमार की क्वीन है मार्गरित सेकंड अई यह रही डेनमार की क्वीन और ये है प्राइमिनिस्टर और बाकी उस राजतंतर के बाकी सदस्य है प्राइमिनिस्टर नरिंद मोदी तो है ये तो क्या-क्या agreement हुए है वो भी हम देख रहते हैं जिसे पहला जो agreement है Declaration of Intent यानि DOI on Migration and Mobility एक दूसरे के देश के लोग आजा सकेंगे आसानी से ये तैह हुआ है Second क्या है Letter of Intent हुआ है यानि LOL on the establishment of a center of excellence on green shipping यानि भारत का जो shipping है खास्तों green shipping और जल मार्ग है उन सब का Denmark और इंडिया जो है उसके shipping area को उन सब के बीच में financially, business इन सब को बहतर करेगा तीसरा है cultural exchange program इसमें क्या है तो इसमें भारत और डेनमार्क के बीच में ये तैह हुआ है कि 2022 से 26 तक हम cultural एक दूसरे के delegation भेज़ेंगे और exchange program चलाएंगे अगला चौथा क्या है तो letter of intent उसके बीच में हुआ है कि Minister of Jalashakti और Minister of Environment of Denmark मार्क दोनग बीच में ये तैह हुआ है कि हम जो जल शक्ती से related जो भी चीज़े हैं वो हम एक दूसरे को support करेंगे पांचवा है MOU है MOU on cooperation in the field of skill development, vocational education and entrepreneurship तो मतलब यह हुआ कि skill development, vocational education and entrepreneurship में एक दूसरे को मदद करेंगे और छठा है joint declaration of intent on cooperation in the field of animal husbandry and daring तो dairy और animal husbandry यहनी पशुपालन के छेत में दोनों देश एक दूसरे को मदद करेंगे साथवा है letter of intent between invest India and technical universities of Denmark मतलब दोनों जो है वो collaboration करेंगे जो भी technical institute है उन सब में India और Denmark उन सब के बीच में तो यह सब agreement हुए है और important बात है examination के लिए ठीक है Denmark की बात हो रही है राजधानी कई बार चाचाओ गई इस वीडियो में Copenhagen Queen कौन है Margaret Second मुझे लगता है नाम याद हो गया होगा आपको और मुद्रा क्या है Euro ओके चलिए आगे बढ़ते हैं अगला question लेते हैं RBI ने अचानक मई 2022 में repo rate को बढ़ा कर कितना कर दिया है answer होगा 4.4% repo rate को बढ़ा दिया गया है RBI की Monetary Policy Committee यानि मौद्रिक नीती समीती एक समिक्षा बैठक किया 4 माई को और ये फैसला कर लिया इस से लेटेड और बताते हैं repo rate क्या होता है क्यों बढ़ाय गया क्या दिखेते हैं सब बताते हैं एक और question इससे जुड़ा होगा ले लेते हैं उसके बाद RBI ने माई 2022 में कितने basis point की बरहोतरी करके repo rate 4.4% कर दिया है इसका answer बताते हैं आगे उससे पहले inform कर दो कि April तक का total current force PDF अबलेबर हो चुका है description में चेक कर सकते हैं और आप membership ले सकते हैं 1 year का membership है current force को लेकर इसके थूँ आपको मिलता है current force का PDF every week, every month tri monthly, half yearly और एक साल का भी पिछले भी PDF आप ले सकते हैं weekly mock test होता है every Sunday को और इस Sunday को भी होना है exam based monthly test series भी आज़ित किया आता है तो आप participate कर सकते हैं और ये दोनों जो test series हैं वो कभी भी दे सकते हैं आप पिछले भी available हैं वो समय participate कर सकते हैं और भी कई फायदे हैं तो description चेक कर सकते हैं आप तो question जो अपने देखा कि कितना basis point की परहुतरी की गई है repo rate में repo rate में कितना basis point की परहुतरी की गई है तो answer होगा इसका 40 40 basis point की परहुतरी की गई है क्या होता है ये basis point वो सब बताते हैं देखिए आम तोर पर monetary policy की review जो होता है RBI करता है और ये दो महीने पर होता है पिछली बैठक अपरेल में होई थी और अगली जो meeting होनी थी वो जून में होनी थी लेकिन भारत में महंगाई इसकदर बेकाबू होती जा रही है कि RBI को दखल देना पड़ा है तो policy repo rate को 40 basis point तक बढ़ा कर 4.4% कर दिया है ये repo rate कर दिया गया है इससे पहले repo rate क्या था? 4% था repo rate क्या होता है वो भी आगे बदाते हैं और एक और बात कि RBI ने cash reserve ratio यानि CRR को भी बढ़ा दिया है 50 basis point बढ़ा दिया है RBI के governor शक्तिका अंदास का कहना है कि ऐसा कदम महंगाई को control करने के लिए किया जाए है सवाल है कि basis point होता क्या है? यह basis point यह क्या है? यहां भी लिखा हुआ है basis point हिंदी में कहेंगे आधार अंक तो 1% का आधार अंक मतलब 100 basis point कहलाते हैं 100 तो 1% मतलब 100 यह मान लिए जाता है तो इसलिए कहने के लिए मतलब चुकि 0.4% बढ़ा गया रेपोरेट इसलिए कहा गया 40 basis point 1% में 100 basis point मान लिए जाता है 40 बढ़ा यानि 0.4% बढ़ा रेपोरेट रेपोरेट होता क्या है? अब यह समझ लेते हैं आसान भाषा में कहें कि तो बैंक जो हमें कर्ज देता है या आपको कर्ज देता है उस कर्ज पर हमें यह आपको ब्याज देना होता है ठीक वैसे ही बैंक भी अपने रोज मर्रा के कामकाज के लिए और आपको यह हमें लोन देने के लिए भारी भरकम उसको रकम की जुरूरत पड़ती है और वो ये RBI से कर्ज लेता है और इस लोन पर RBI जिस दर से उसे ब्याज वसूलता है उसे कहते है रेपोर रेट मतलब कि एक बैंक है उसने आपको लोन दिया है और आपको लोन देने के लिए उसने RBI से लोन लिया है तो यहां से पहले बैंक ने लिया फिर आपको दिया तो आपको जो दिया वहाँ ब्याज लिया इसने और RBI ने जो दिया इस बैंक को वो RBI ने ब्याज लिया है तो उसी को कहते हैं रेपोर रेट इसी तरह से होता है reverse repo rate या cash reserve ratio तो इस तरह से होता है उसमें ही यह होता है कि अगर bank के पास ज्यादा पैसा है तो वो RBI के पास अपना पैसा रख देता है तो उसके बदले RBI इसको interest देता है ठीक है तो अब सवाल है कि इसे आम आदमी क्या फर्क परता है जब repo rate बढ़ जाता है तो ऐसे में गरहकों को करज भी महाँगा मिलता है ज्यादा interest rate देना परता है अब सवाल है कि repo rate का महाँगाई के बढ़ने या घटने से क्या मतलब है तो देखे देश में महाँगाई को कम करने की जो प्रात्मिक जिम्मेदारी है वो reserve bank of India के पास है उसी के पास है secondary जिम्मेदारी है government के पास तो सबसे पहले कोशिश करता है RBI RBI repo rate में यानि वो repo rate के जड़ी क्या करता है कि market से जो नगदी है यानि liquidity है उसको कम करता है अगर जैसे ही ये repo rate बढ़ गया वैसे ही क्या हुआ कि तमाम जो भी loan है उन सब के बढ़ गया जैसे में public loan कम लेगी ऐसा मनायत है और फिर bank क्या करेंगे चुकि cash reserve ratio बढ़ गया है तो इसलिए bank क्या करेंगे अपना जो रकम है वो ज्याद्या ब्याज के लिए वो RPA के पास जमा करतेंगे तो market में रूपय की कम ही हो जाएगी यानि जो extra जो से जादा नगदी है वो कम हो जाएगा और आपको पता होगा कि अगर market में जादा रूपया रहता है तो उससे महंगाई बढ़ती है और रूपय को कम कर दिया जाता है तो उससे महंगाई कम हो जाती है महंगाई पढ़ने के कई सारी वज़े हैं जैसे रूस और यूकरेन के बीच में युद्ध चल रहा है वार हो रहा है उसकी वज़े से महंगाई बहुत तेजी से बढ़ी है वा यह है कि जो धातू, क्रूटायल, गैस इन सब की कीमितें बहुत जादा बढ़ गए है और इससे सिधा रिष्टा आम खपत का है तो देश में मॉलिटरी लिक्वेडिटी अगर जादा होगी तो इससे भी महंगाई होती है तो RBI नहीं कोशिश की है कि वो कम करे इस मुद्धे पर पूरा समझ चुके हों गया आगे बढ़ते हैं अगला कोशन लेते हैं देश का GST राजस्व संग्रा यानि रेविन्यू कलेक्शन अपरेल 2022 में कितना रहा आंसर होगा 1.67 लाग करोर रुपे यह आल टाइम हाई रहा अब तक इतना इतनी रकम यानि 1.67,000 करोर रुपे यह कलेक्शन कभी नहीं हो आता है GST के तोर पर तो यह रिकॉर्ड हाई है और इसके सबसे बड़ी जो वज़य है वो महंगाई और आयात का बढ़ना है वित्मत्रा ने 1 माई 2022 को यह बताया है कि अपरेल में यह कलेक्शन रहा है GST कलेक्शन Finance Ministry ने यह बताया है अगर हम इससे पहले की बात करेंगे यानि मार्च की तो 1.42 लाग करोर रुपे रहा है मतलब कि मार्च की तुलना में GST जो कलेक्शन है वो 25,000 करोर रुपे आधिकरा है पहली बार यह इतना गया है GST कलेक्शन तो सवाल है कि यह GST कलेक्शन क्यों बढ़ गया अचानक से तो बढ़ती महंगाई आयात में विड़ी यह दो मुख वज़ा है दरसल क्या हुआ है कि जब हम रोज मर रहा कि चीज़ें देख खाड़ीतें जाते हैं तो चाहे केमत ज्यादा बढ़ गई हो लेकिन हमें जो जरूरत है जितनी कम करने के बाब बावजूद जो बहत जरूर चीज़े हैं जैसे खाने पीने की चीज़ों होगे खाएंगे तो आप जरूर ही कुछ चीज़ें आप कटवती करेंगे महगाई बढ़ने की वज़े से लेकिन जो बेसिक चीज़े हैं वो तो आप लेंगे ही तो जब किसी चीज़ का रेट बढ़ गया तो उसे जीएश्टी भी बढ़ गया तो इस वज़े से सरकार को कमाई बढ़ है और आयाद भी काफी बढ़ा है तो उससे भी जीएश्टी का टेक्स कलेशन बढ़ा है और स इससे पहले वो किस मंत्रले के सच्चीव के पदपर थे, तो आंशोगा प्रचालीम और प्रकटिक गैस मंत्रले के सिकर्टरी के तौर पर वो काम कर रहे थे इससे पहले तो इसी महीने उनको प्रामिश्टर नरिद मोधी का सलहकार निवतिया गया है दो वर्षों के लिए हिमाचल प्रदेश कैडर के IAS अधिकारी हैं और न्यूज यह रहा है फोटोग्राफ यह दिख रहा है चलिए आगे परते हैं अगला कोशन किस राज ने मुख मंत्री मितान योजना शुरू की है आंसरों का 36 गर मितान का अर्थ होता है मित्र यानि दोस्त तो इस योजना के तहट 36 गर के निवासी अपने घर पर लगभग 100 सरजनिक सिवाओं का लाभ उठा सकते हैं यहीं होम डिलिवडी होगी जो सरजनिक सिवाओं हैं उसको लेकर और इसको अभी करीब 14 नगर निगों में पाइलर प्रजेक्ट के तोर पर यह शुरू किया गया तो 36 का मैप यहारा यह है बारत में 36 मुख मंत्र कौन है भुपेश बगेल अगला कोशन लेते हैं जेफ बेजोस की जगा अमेजन का CEO कौन चुना गया है आंसर होगा NDJC फोटोग्राफ यह रहा यह चुने गया है और अमेजन के बोर्ड आफ डार्टर की मिटिंग होई अभी हाली में और इनको CEO चुन लिया गया है नया आधिकारिक तोर पर यह 5 जुलाई से अमेजन के CEO बन जाएंगे अभी तक जेफ बेजोस थे वो CEO तो जेफ बेजोस अब अमेजन के जो बोर्ड है उसके अध्यक्ष बनेंगे और CEO का का काम यह देखेंगे ओके अमेजन के स्थापना कब होई थी? पांच जुलाई 1994 को मुख्याले का है सीटल, वाशिंग्टन, अमेरिका में अगला कोशन लेते हैं अंतराश्टी अगनी शामक दिवस यह कब मना जाता है? आध्यों का 4 मई को आयुति किया जाता है फायर फाइटर से उनको सम्मान देने के लिए यह दिवस आईट किया जाता है तो दोस्तों यह था टोटल करेंट वर्स और आप मेंबर्शिप भी ले सकते हैं सरकारी जॉबने उसका और एप भी अबलेबल है आप गूगल प्लेश्टों पर जाएए सरकारी जॉबने उस सर्च करेंगे और आपको एप मिल जागा इसे करेंट वर्स की तैयारी खास्तों पर आप बहतरी कर सकते हैं